ख्वाब टूटे हैं मगर हौसले जिंदा हैं, हम वो हैं जहां मुश्किलें शर्मिंदा हैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 12 नवंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड मैं आपको काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताता हूँ जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इसलिए आप इस पूरा वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखा करें। हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है करेन्ट अफेयर्स वीडियो। और इस वीडियो की pdf फाइल के लिए आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैं दे दूंगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें दोस्तों, ताकि आपको इसी तरह के डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोस मिलती रहे। वीडियो लाइक कर दे, शेयर कर दे अपने सभी मित्रों के साथ। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 11 नवंबर को। ठीक है, 11 नवंबर को, ऑप्शन डी राइट है। देखिए 11 नवंबर को भारत में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है और यह जन्म दिवस आपको बता दें कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के सम्मान के रूप में यह दिन मनाया जाता है। ठीक है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं कौन? ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे। यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? तो भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ठीक है, और ये शिक्षा मंत्री कब से कब तक थे? 1947 से उन्नीस सौ अट्ठावन तक थे, ये भी आपको याद रखना है। और वह उर्दू, फारसी और अरबी के प्रसिद्ध विद्वान थे। यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखनी है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को उन्नीस सौ बानवे में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। ठीक है, कब? 1992 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को। ठीक है, भारत रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? 1954 से हुई थी। कला, साहित्य, विज्ञान और उल्लेखनीय योगदान के लिए, समाज सेवा में उल्लेखनीय योगदान के लिए पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, भारत रत्न भारत का सर्वोच्च सम्मान है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होना दोस्तों। आपको बता दें कि भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, शिक्षा दिवस और शिक्षक दिवस, इसमें अंतर है, डिफरेंस है, ध्यान दीजिएगा। तो भारत में प्रतिवर्ष शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? 5 सितंबर को। ठीक है, 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है, 5 सितंबर को। और 11 नवंबर को मनाया जाता है शिक्षा दिवस। ठीक है, शिक्षा शिक्षक, तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के सम्मान के रूप में मनाया जाता है शिक्षा दिवस। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि अभी हाल ही में राष्ट्रीय एकता दिवस 31 अक्टूबर को मनाया गया है। 31 अक्टूबर को national unity day Sardar Vallabh Bhai Patel की जयंती के अवसर पर। और स्टैचू ऑफ यूनिटी की भी शुरुआत हुई है गुजरात में, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि अभी हाल ही में 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र स्थापना दिवस मनाया गया।
संयुक्त राष्ट्र संघ स्थापना दिवस 24 अक्टूबर को। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। संयुक्त राष्ट्र संघ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क यूएसए में है। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान प्रमुख कौन है? महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटेरस, जो कि पुर्तगाल से, एंटोनियो गुटेरस। संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में इतना फैक्ट आपको याद रखना है। साथ ही संयुक्त राष्ट्र संघ में वर्तमान में सदस्य देश है 193 कंट्रीज हैं, ठीक है, 193। और अक्टूबर माह के कुछ दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन आपको बता देते हैं जो आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। दिवस से रिलेटेड हर एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। हाल ही में विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया गया बीस अक्टूबर को। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया ग्यारह अक्टूबर को। ग्यारह अक्टूबर को मनाया जाता है प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। भारतीय वायुसेना दिवस आठ अक्टूबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। कब? आठ अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस। गांधी जयंती दो अक्टूबर को मनाया जाता है। साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस भी दो अक्टूबर को और लाल बहादुर शास्त्री जी की जो जयंती है दो अक्टूबर को मनाई जाती है, ठीक है। इसके अलावा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक पूछा जाता है क्वेश्चन हर बार कि भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस का मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिवस बारह जनवरी को। कब? बारह जनवरी को मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है सत्ताईस सितंबर को, ठीक है, सत्ताईस सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस। विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है सोलह सितंबर को। कुछ जो दिवस रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर बारह बार पूछे जाते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। राष्ट्रीय गणित दिवस बाईस दिसंबर को मनाया जाता है, राष्ट्रीय गणित दिवस, ठीक है, राष्ट्रीय गणित दिवस। राष्ट्रीय सुशासन दिवस पच्चीस दिसंबर को मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है ग्यारह नवंबर को, जबकि शिक्षक, शिक्षक दिवस पाँच सितंबर को, ठीक है। शिक्षा, शिक्षक कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है, यहाँ पे आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। तो इसी तरह मैं आपको हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊंगा विस्तार से, तो वीडियो को अंत तक देखा करें दोस्तों। आपके आगामी सभी गवर्नमेंट एग्जाम में ये क्वेश्चन करेन्ट अफेयर्स के साथ साथ जीके का भी पोर्शन मैं आपको डेली कवर कराता हूँ। तो मॉर्निंग में पाँच बजे दस मिनट का टाइम निकाल कर वीडियो जरूर देखा करें। वीडियो पसंद आया करो तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। मोटिवेट करने के लिए दोस्तों काफ़ी मेहनत लगती है। आज का टारगेट है इस वीडियो का पंद्रह हज़ार लाइक्स का, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दे, यदि आपको थोड़ा सा भी फायदा होता है इस वीडियो से। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ शेयर कर दे, जितने भी फेसबुक ग्रुप है आपके पास, जितने स्टडी से रिलेटेड ग्रुप है, जितने आपके मित्र हैं तैयारी करें, सभी के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। दस नवंबर दो अठारह को उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने किस देश में एक युद्ध स्मारक का उद्घाटन किया है? तो ये किया है फ्रांस में, ठीक है, कहाँ पे? फ्रांस में। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, फ्रांस। देखिए दोस्तों दस नवंबर दो अठारह को उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने प्रथम विश्व युद्ध में मरने वाले हजारों भारतीय सैनिकों को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए फ्रांस में एक युद्ध स्मारक का उद्घाटन किया है, ठीक है। और स्मारक फ्रांस में भारत द्वारा निर्मित एक विशेष स्मारक है। आपको बता दें कि उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू पेरिस में विश्व युद्ध युद्ध विराम शताब्दी में समारोहों को प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, ठीक है, इनका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे उपराष्ट्रपति की बात हो रही तो आपको बता दें कि जो भारत में वर्तमान उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू जी, ये इनका जन्म हुआ था तमिलनाडु में, तमिलनाडु के हैं ये, तो यहाँ से याद रखिएगा। बाकी उपराष्ट्रपति के बारे में आपको थोड़ा सा बता देते हैं। देखिए दोस्तों, जो भारत का उपराष्ट्रपति होता है, ये आर्टिकल 63 में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान है और आर्टिकल 64 के तहत राज्यसभा का जो पदेन सभापति होता है भारत का उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है। उपराष्ट्रपति सभापति होता है, तो सभापति वर्तमान में वेंकैया नायडू। यहाँ पे एक फैक्ट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, भारत में वर्तमान में उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह, ठीक है। राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह है। उपराष्ट्रपति पद की संकल्पना संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से ली गई है, ठीक है। उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा पैंतीस वर्ष है। कार्यकाल पाँच वर्ष का निर्धारित किया गया, किंतु वह चाहे तो निर्धारित कार्यकाल के पूर्व ही अपना इस्तीफा दे सकता है, ठीक है। भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? Doctor S Radhakrishnan, doctor Sarvepalli Radhakrishnan थे, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको उपराष्ट्रपति से रिलेटेड जरूर याद रखना है, एग्जाम में ये पूछ लेता है। करेन्ट अफेयर्स के साथ साथ ये जितने भी बता रहा हूँ ये बार बार पूछे जाने वाले काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको याद रखना। बात करें यहाँ पे फ्रांस की बात हो रही है तो फ्रांस की राजधानी है पेरिस, ठीक है। पश्चिमी यूरोप में स्थित एक देश है और यहाँ के राष्ट्रपति जो है वर्तमान में फ्रांस के वो हैं इमैनुअल मैक्रोन। प्रेसिडेंट हैं, ओ सॉरी पीएम है एडवर्ड फिलिप्पी, ठीक है। एडवर्ड फिलिप्पी वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर हैं और राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रोन। तो दस नवंबर दो अठारह को उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू किस देश में एक युद्ध स्मारक का उद्घाटन करेंगे? तो ये किया है इन्होंने फ्रांस में, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको जरूर याद रखना है, साथ ही नोट डाउन कर रिवीजन करना है। हाल ही में टिश्यू चिप्स का, टिश्यू चिप्स या ऑर्गन चिप्स खबरों में है। टिश्यू चिप्स की सामग्री से बने होते हैं प्लास्टिक के, ठीक है, प्लास्टिक के। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि नासा, नासा अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर थ्री डी मैट्रिक में मानव कोशिकाओं वाले छोटे उपकरणों को भेजने की योजना बना रहा है, जिन्हें टिश्यू चिप्स या ऑर्गन ऑन चिप्स के रूप में जाना जाता है। आपको बता दें कि इससे यह जानने में मदद मिलेगी कोशिकाएँ तनाव, दवाओं और अनुवांशिक परिवर्तनों का सामना कैसे करती हैं। टिश्यू चिप्स लचीली प्लास्टिक से बने होते हैं। इसके अलावा उनके अंदर कोशिकाओं को पोषक तत्व और ऑक्सीजन प्रदान करने के लिए पोर्ट और चैनल होते हैं, ठीक है। तो हाल ही में tissue chips organ on chips खबरों में है। टिश्यू चिप्स की सामग्री बने होते हैं, बने होते हैं प्लास्टिक के, ठीक है। तो ये भी याद रखना काफ़ी चर्चित क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में निम्नलिखित में से किसे कनाडाई एग्रीकल्चरल हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है पीटर ढिल्लो को, ठीक है। Peter Dhillon option D right हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, एक कनाडाई सिख किसान पीटर ढिल्लो को कनाडा के एग्रीकल्चरल हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। आपको बता दें कि वह उन महान कनाडाई लोगों के साथ शामिल हो गए जिन्होंने कृषि और खाद्य व्यवसाय में अपनी छाप छोड़ी है। आपको बता दें कि वह ओशन स्प्रे के वर्तमान अध्यक्ष भी हैं और जो यूएस में कनाडा कैनेबरी किसानों के विपणन सहकारी है, ठीक है। तो हाल ही में निम्नलिखित में से किसे कनाडाई एग्रीकल्चरल हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है? पीटर ढिल्लो को, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राजस्थान हाई कोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश न्यायमूर्ति गोविंद माथुर को किस उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी, इलाहाबाद उच्च न्यायालय, ठीक है। भारत सरकार ने 10 नवंबर दो अठारह को इलाहाबाद, पटना, मध्य प्रदेश और त्रिपुरा की उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। आपको बता दें कि राजस्थान उच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश न्यायमूर्ति गोविंद माथुर को इलाहाबाद उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है, ठीक है। और इलाहाबाद उच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश न्यायमूर्ति ए पी शाही को पटना उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है, ठीक है। ए पी शाही को पटना उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो राजस्थान हाईकोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश न्यायमूर्ति गोविंद माथुर को किस उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? ये नियुक्त किया गया इलाहाबाद का, ठीक है, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हिमाचल उच्च न्यायालय के सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल को किस राज्य का उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? त्रिपुरा का, ठीक है, त्रिपुरा, ऑप्शन ए। देखिए, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायमूर्ति एस के सेठ को मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया, ठीक है। मध्य प्रदेश के नए जो अब बन गए हैं वो एस के सेठ बन गए हैं, ठीक है। आपको बता दें कि हिमाचल उच्च न्यायालय के सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल को त्रिपुरा हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया, ठीक है, त्रिपुरा हाई कोर्ट का। और मध्य प्रदेश के नए मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं एस के सेठ, ठीक है, एस के सेठ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस बैंक ने रिलायंस इंडस्ट्रीज द्वारा ट्राइकॉन एनर्जी को निर्यात से जुड़े सौदे के लिए ब्लॉकचेन का उपयोग करके भारत का पहला वित्तीय लेन देन निष्पादित किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एचएसबीसी, ठीक है, एचएसबीसी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। शुभंकर डे जिन्होंने शुभंकर डे जिन्होंने सारलोक्स ओपन जीता है किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है बैडमिंटन से, ठीक है, बैडमिंटन। शुभंकर डे ने आपको बता दें जर्मनी में सारलोक्स ओपन जीता है, वो बैडमिंटन खेल से संबंधित है। गुवाहाटी उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश प्रणब कुमार मुसाहारी ने किस राज्य के पहले अध्यक्ष के रूप में शपथ ली है? Meghalaya, option D. Guwahati high court के सेवानिवृत्त न्यायाधीश प्रणब कुमार मुसाहारी ने मेघालय लोकायुक्त के पहले अध्यक्ष के रूप में शपथ ली थी, ठीक है, मेघालय। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा की वर्तमान महासचिव कौन है? तो लोकसभा की वर्तमान महासचिव है स्नेहलता श्रीवास्तव, ऑप्शन डी, ठीक है। स्नेहलता श्रीवास्तव लोकसभा की वर्तमान महासचिव हैं। स्नेहलता श्रीवास्तव को कार्यकाल दोस्तों एक वर्ष के लिए अध्यक्ष सुमित्रा महाजन द्वारा बढ़ाया गया है। वो लोकसभा की पहली महिला महासचिव भी हैं, ठीक है। लोकसभा की पहली महिला महासचिव स्नेहलता श्रीवास्तव। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। ग्यारहवें एशियाई शूटिंग कैमरा में से दिव्यांग सिंह ने जूनियर पुरुष इवेंट में रजत पदक जीता है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन दस मीटर एयर राइफल, ठीक है, ऑप्शन डी। ठीक है, देखिए दोस्तों दिव्यांश सिंह ने दस मीटर एयर राइफल जूनियर पुरुष इवेंट में रजत पदक जीता है, ठीक है। और आपको बता दें कि एलवेनिल क्लारिवान ने दस मीटर एयर राइफल जूनियर महिला इवेंट में कांस्य पदक जीता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। लास्ट वीडियो का आंसर, हाल ही में किसे यूके में मानद डायरेक्टर से सम्मानित किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी अरुणिमा सिन्हा को। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन है, इनमें से किस भारतीय पहलवान ने दस नवंबर दो अठारह को पैंसठ किलो के वर्ग में दुनिया में नंबर वन रैंक हासिल किया है? ऑप्शन दे रखे हैं, तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर लिखें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, बहुत कम लोग कमेंट करते हैं। दे व्यूज़ देखते बहुत लोग हैं लेकिन कमेंट बहुत कम आते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग लगभग दो से तीन हज़ार आज कमेंट करेंगे, ठीक है। इस वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों, टारगेट है पंद्रह लाइक्स का, फटाफट वीडियो लाइक कर दे, शेयर कर दे अपने दोस्तों भी दोस्तों के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही में यहाँ पे कल की वीडियो और प्ले होगी जरूर देख लें। यहाँ पे वर्तमान में अधिकारी भारत, भारत में कौन है कौन क्या है कि वीडियो बनाओ, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, आप ज़रूर देख सकते हैं। और यहाँ पे हमारे दूसरे चैनल की लिंक मिल जाएगी, तो इस पर क्लिक करके यहाँ पे जस्ट आएगा तो उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें हमारा दूसरा चैनल, वहाँ पे भी वीडियोज पोस्ट करता हूँ, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।